तो सबसे पहले आप सभी को दिल से धन्यवाद क्योंकि आप सभी के प्यार और सपोर्ट की वेजे से आज मेरे यूटूब चैनल पे पूरे 1000 सब्सक्राइबर कम्पलीट हो चुके हैं और उस चीज को बताने में मुझे काफी ज़्यादा खुसी हो रही है क्योंकि आप सभी लोगों ने मुझे इतना ज़्यादा सपोर्ट किया और इतनी जल्दी मेरे चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर कम्पलीट हो चुके हैं मुझे इस बात का बिल्कुल भी आइडिया नी था क्योंकि जो मैंने अपनी यूटूब जन्नी इस्टार्ट की थी वह की थी 2021 अक्टूबर में और उस टाइम एक टॉपिक ट्रेंडिंग पे चला था जो था माई फर्ष्ट ब्लॉग और उसी को देखके मैंने अपने यूटूब चैनल इस्टार्ट किया मैंने भी सोचा क्य क्या पता मैं भी वाइरल हो जाओ लेकिन जैसे मैंने वह अप्लोट किया तो उस पर मुश्किल से 15-20 लोगों ने देखा और उसके बाद फिर मैं अंदर से डी मोटिवेट हो गया मैंने का कोई मुझे देखनी रहा तो मैं ब्लॉग बना के क्या करूंगा लेकिन कहते कि जो इनसान महिनत करता है वो एक ना एक दिन सफल जरूर होता है और मैं उसी चीज के भरोसे था और फिर मैंने सोचा कि क्यों ना अब फिर से ब्लॉगिंग स्टार्ट की जाए तो अक्टूबर और नॉमबर और दिसंबर इन तीन मैंनों में मैंने यूटूब छोड़ दिया थ नौ जनबरी से मैंने ब्लॉगिंग स्टार्ट की थी अपना जो सेकिंड वीडियो थी मैंने नौ जनबरी को डाली और उसके बाद मैं लगातार आज तक वीडियो डालता आ रहा हूं और आगे भी ऐसा डालता रहूंगा तो जो मेरे सब्सक्राइबर थे वो दस दिन में मे को बताने वाला थे कि जो जीरो से और 1000 सब्सक्राइबर का जो आंकड़ा है वो मैंने किस तरह से पूरा किया उसको मुझे पूरे 6 मेने लग गये 1000 सब्सक्राइबर कम्प्लीट करने में तो अगर आपका ऐसा ही सपूर्ट रहा तो एक वह जमाना था जब मेरे 0 अगर आप लोग ऐसा ही प्यार बनाए रखे तो अंत में मैं यही कहना चाहता हूं कि जुकेगा नहीं साला तो आप से मिलते हैं नेक्स वीडियो में और जो होने वाला एक ब्लॉग तो यह वीडियो में आपको मोटिवेट कर रहा था कि जिंदगी में कभी भी हार नहीं मानन जो इंसान धीरे धीरे करके उपर जाता है तो वो जल्दी सफल भी होता है और जो इंसान एकदम से उपर जाता है वो एकदम से नीचे भी गिरता है तो अब अपनी जिंदगी में कभी भी हार नी माननी चाहिए तो आपसे मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए ब कर दीजिएगा